हंडिया तहसील के ग्राम रिजगाव बाजार क्षेत्र में रविवार को मंदिर के पास मेन रोड पर एक सत्तर वर्षीय बुजुर्ग की किसी अज्ञात व्यक्ति ने धारधार हथियार से हत्या कर दी। हत्या की घटना सुनकर पूरे गांव में सनसनी फैल गई। सूचना मिलते ही हंडिया पुलिस मौके पर पहुंची और शव का पंचनामा बनाकर पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भेजा। इधर हंडिया पुलिस ने बताया कि अजनास निवासी सुखदेव पुत्र झप्पूलाल कोरकू उम्र सत्तर वर्ष दो दिन पहले ग्राम रिजगांव आया हुआ था रिश्तेदारों के यहाँ। आज रविवार दोपहर दो बजे के लगभग बुजुर्ग का शव मेन रोड पर मंदिर का पास लहूलुहान पड़ा हुआ था, जिसकी सूचना ग्रामीणों द्वारा डायल एक सौ को दी गई। सूचना मिलते ही हंडिया थाना प्रभारी छतुसिंग सरेयाम FSL अधिकारी व डॉग स्क्वायड की टीम घटनास्थल पहुंच गई और घटनास्थल का मौका मुआयना कर शव का पनाचना बनाया और शव को पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भेज दिया गया। जिला अस्पताल में शव को मरचुरी कक्ष में रख दिया गया है। अगले दिन सुबह शव का पोस्टमार्टम किया जाएगा।